Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Hercules Furens by Lucius Annaeus Seneca, also known as Seneca the Younger. Seneca एक रोमन प्लेराइट थे जिन्होंने Hercules furens ट्रेजेडी को 54 सीई से पहले लिखा, कॉमन इरा से पहले लिखा। इस ट्रेजेडी का दूसरा नाम है द मैड हरक्यूलिस और the madness of Hercules. Seneca ने कहा जाता है कि यूरिपिडीज का फेमस वर्क हेराक्लीज को अपने माइंड में रखते हुए इस ट्रेजेडी को लिखा था। इस प्ले के अंदर डिफरेंट कैरेक्टर्स हैं, जिसमें नंबर वन पर है हरक्यूलिस जो कि मेन कैरेक्टर है। हरक्यूलिस जुपिटर और अल्केमेने का बेटा है और उसका सुतेला बाप है एम्फीट्रियन। उसके बाद है मेगारा जो कि हरक्यूलिस की बीवी है और किंग ऑफ थीब्स यानी क्रियोन की बेटी है। नंबर थर्ड पर है एम्फीट्रियन जो कि हरक्यूलिस का सुतेला बाप है और अल्केमेने का खावंद है। उसके बाद है लेकस जो कि थीब्स का बादशाह बनता है क्रियोन को कत्ल करने के बाद। उसके बाद है यूरेस्थियस जो कि हरक्यूलिस का कज़न है और बादशाह भी। उसके बाद है अल्केमेने जो कि हरक्यूलिस की माँ है। उसके बाद ज्यूनो जो कि हरक्यूलिस की सुतेली माँ और जुपिटर की बीवी है। Then है क्रियोन जो कि मेगारा हरक्यूलिस की बीवी का बाप है और किंग ऑफ थीब्स भी। उसके बाद है थीसियस जो कि किंग ऑफ एथेंस है और हरक्यूलिस का दोस्त। और लास्ट में है हरक्यूलिस के बच्चे। तो ये मेन कैरेक्टर्स हैं इस प्ले के अंदर। तो चलिए प्ले की स्टोरी पढ़ते हैं और उसके बाद इसका Analysis देखेंगे। Hercules Furens by Seneca. Hercules Thebes में पैदा हुआ। वो गॉड जुपिटर का बेटा है और उसका ज़मीनी बाप है एम्फीट्रियन जो कि हरक्यूलिस की माँ अल्केमेने का खावंद है, यानी कि हरक्यूलिस का सुतेला बाप। हरक्यूलिस थीब्स में एम्फीट्रियन और अल्केमेने के साथ रहता है और थीब्स के बादशाह क्रियोन की बेटी मेगारा से शादी कर लेता है। शादी के कुछ अर्सा बाद हरक्यूलिस अर्गोस चला जाता है, जहां वो किंग यूरिस्थियस को सर्व करने में लग जाता है। यूरिस्थियस हरक्यूलिस का कज़न है जो ज्यूनो की मदद से बादशाह बनता है। ज्यूनो गॉड जुपिटर की बीवी है और हरक्यूलिस की स्टेप मदर है। ज्यूनो हरक्यूलिस से नफरत करती है, इसलिए वो यूरिस्थियस को बादशाह बना देती है। यूरिस्थियस हरक्यूलिस को ज्यूनो के कहने पर बारह मुख्तलिफ टास्क देता है जो बहुत ख़तरनाक हैं। हरक्यूलिस टास्क का सुनकर ओरेकल ऑफ डेल्फी के पास जाता है और उससे पूछता है कि उसे ये टास्क करने चाहिए या नहीं।
जिस पर ओरेकल उसे बताता है कि टास्क करने से यूरेस्टिस की पावर कम होगी और उसकी पावर बढ़ेगी, इसलिए उसे ये टास्क करने चाहिए। हरक्यूलिस ये सुनकर टास्क करने के लिए तैयार हो जाता है। जूनो यानी हरक्यूलिस की सुतेली माँ अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए हरक्यूलिस को पागल कर देती है और वो हेलोसिनेशन की हालत में चला जाता है। उसी हालत में वो अपने तमाम टास्क पूरे करता है। असल में उन टास्क की कोई सच्चाई नहीं है, कोई हकीकत नहीं है, क्योंकि वो पागलपन की हालत में है, हेलोसिनेशन की हालत में है, तो उसको लगता है कि उसके सामने सब मॉन्स्टर्स एक एक करके आ रहे हैं और वो उनको मारता जाता है, जबकि उनकी कोई हकीकत है ही नहीं। वो तमाम टास्क अपनी सोच में कर रहा होता है क्योंकि वो पागलपन की हालत में होता है। अब दूसरी तरफ है थीब्स में हरक्यूलिस की बीवी मेगारा, उसका सुतेला बाप एम्फीट्रियन और हरक्यूलिस के बच्चे। थीब्स के बादशाह क्रियोन ने एक दफ़ा एक लाइकस नामी शख्स को उसके गुनाहों की वजह से थीब्स से निकाल दिया था। हरक्यूलिस की गैर मौजूदगी में लाइकस उसका फ़ायदा उठाता है और क्रियोन पर अपने दो बेटों के साथ हमला कर देता है और उसको कत्ल कर देता है। उसके बाद वो थीब्स के बादशाह बन जाता है और मेगारा, एम्फीट्रियन और हरक्यूलिस के बच्चों को भी मारने का हुक्म दे देता है। अब मेगारा, एम्फीट्रियन और बच्चे गॉड जुपिटर के दरबार में मदद मांगने के लिए जाते हैं। वो दरबार में जाकर गॉड जुपिटर से हरक्यूलिस को वापस करने की इल्तजा करते हैं और उससे मदद मांगते हैं। हरक्यूलिस अपने तमाम टास्क पूरे कर लेता है और टास्क पूरे करने के बाद वो तमाम खुदाओं से माफ़ी मांगकर ज़मीन पर वापस आ जाता है, यानी कि होश में वापस आ जाता है, उसका पागलपन ख़त्म हो जाता है। जब वो थीब्स वापस लौटता है अपने दोस्त थीसियस के साथ, तो वो देखता है कि उसका बाप, बीवी और बच्चे बहुत बुरी हालत में हैं। जब वो उनको उन बुरी हालत में देखता है तो परेशान हो जाता है। मेगारा और एम्फीट्रियन उसे पूरा किस्सा सुनाते हैं और लाइकस के जुल्म के बारे में बताते हैं। सब सुनकर हरक्यूलिस को गुस्सा आ जाता है और गुस्से में वो पागल हो जाता है और लाइकस को कत्ल कर देता है। जब वो कत्ल करता है तो उसके बाद जूनो एक बार फिर से हरक्यूलिस को पागल कर देती है, यानी कि वो हेलोसिनेशन की हालत में एक दफ़ा फिर चला जाता है और उस पागलपन की हालत में वो अपने बीवी और बच्चों को कत्ल कर देता है। एम्फीट्रियन जब हरक्यूलिस को इस हालत में देखता है और वो देखता है कि उसने अपने बीवी और बच्चों को कत्ल कर दिया, तो वो हरक्यूलिस को चिल्ला कर कहता है कि वो उसे भी मार दे क्योंकि वो जीना नहीं चाहता। जब वो चिल्ला रहा होता है तो हरक्यूलिस का पागलपन ख़त्म हो जाता है और वो होश में वापस आ जाता है।
जब वो होश में आता है और अपने बीवी और बच्चों को मरा हुआ देखता है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और परेशानी की हालत में वो ख़ुद को मारने के लिए चल पड़ता है, यानी कि ख़ुदकुशी करने के लिए चल पड़ता है। लेकिन उसका दोस्त थीसियस और एम्फीट्रियन उसे रोक लेते हैं। हरक्यूलिस थीसियस से कहता है कि मुझे मर जाने दो और जूनो की फतह होने दो, जिस पर थीसियस उससे कहता है कि कोई भी गुनाह से पाक नहीं है, तमाम खुदाओं ने भी कोई ना कोई गुनाह किया है, इसलिए ज़िंदगी मौत से बेहतर है, तो तुम ये काम ना करो और मेरे साथ एथेंस चलो। जिस पर हरक्यूलिस उसके साथ चल पड़ता है और कहता है कि मुश्किल में पता चलता है कि कौन आपका दोस्त है और कौन दुश्मन, और यही गिड़गिड़ाता रहता है और यहाँ पर यह कहानी ख़त्म हो जाती है, Hercules furens. अब इस प्ले का हम Analysis कर लेते हैं। इस प्ले को हम सिंपल वर्ड्स में ये कहेंगे that it is a journey from victor to victim. Hercules की जर्नी फ्रॉम विक्टर कि वो फतह हासिल करता है और उसके बाद वो विक्टिम बन जाता है। प्ले के स्टार्ट में हम देखते हैं हरक्यूलिस को जूनो उसको अपने पागलपन का शिकार कर देती है, अपनी पावर को इस्तेमाल करते हुए उसे पागल कर देती है। वो हेलुसिनेशन की हालत में चला जाता है और उस हालत में उसको जो टास्क मिलते हैं वो उनको कंप्लीट करता है। किसी भी टास्क को वो बीच में नहीं छोड़ता, वो उनको कंप्लीट करता है और एक विक्टर बन जाता है। लेकिन जूनो को ये बात पसंद नहीं आती क्योंकि वो हरक्यूलिस को ख़त्म करना चाहती है, वो उससे नफ़रत करती है। तो वो एक दफ़ा फिर से उसे पागल करती है और उस पागलपन की हालत में वो अपनी बीवी और बच्चों का कत्ल कर देता है और जूनो की हेट्रेड, उसकी नफ़रत का शिकार बन जाता है। तो ये हम देखते हैं उसका सफ़र कि कैसे वो विक्टर होता है, लेकिन एंडिंग उसकी ट्रेजिक होती है, वो ट्रेजेडी का शिकार हो जाता है, विक्टिम बन जाता है नफ़रत का। The jealous wrath of Juno, working through Eurystheus, has imposed 12 mighty and destructive tasks on Hercules, her hated stepson. कि किस तरह से वो यूरिस्थियस के थ्रू उसे टास्क देती है। But these, even to the last and worst, the bringing of Cerberus to the upper world, के लास्ट मॉन्स्टर को उसने अपर वर्ल्ड में लेकर आना होता है और वो फातेह हो जाता है, मतलब उसको वो सक्सेसफुली ऊपर ले आता है। Abandoning her plan of crushing him by toils like these, और वो उसको पागलपन का शिकार इस वजह से करती है, वो उसके साथ ये तरकीबें इसलिए इस्तेमाल करती है, उसको लगता है कि इससे वो हार जाएगा और ख़त्म हो जाएगा।
She will turn his hand against himself and so accomplish his destruction. कि वो उसको उसी के तरीके से मारती है कि उसको वो कमज़ोर होता है, उसकी फैमिली और उसकी बीवी वो सब कुछ उसके लिए होता है, तो उसको उसके तरीके से ख़त्म करती है। Upon the day of his return from hell, जब वो दोज़ख से वापस लौटता है, she brings a madness on him and so precipitates the tragedy. उसे पागलपन का शिकार करती है और वो हेलोसिनेशन की स्टेट में, हालत में अपने बीवी और बच्चों को मार देता है और ट्रेजिक एंडिंग होती है। तो ये देखते हैं हम कि वो किस तरह से सफ़र तय करता है कि वो विक्ट्री हासिल करना चाहता है, वो किंग बनना चाहता है, बादशाह बनना चाहता है, जिसके लिए वो तमाम टास्क कंप्लीट करता है, लेकिन एंड पर वो जूनो की हेट्रेड का शिकार बन जाता है और एंड पर वो कहता भी है कि मैं सुसाइड कर लेता हूँ, ख़ुदकुशी कर लेता हूँ, ताकि जूनो जो हासिल करना चाहती थी उसे हासिल हो जाए। तो ये है a journey from victor to victim. तो यहाँ ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।